हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाया हूँ probability की सेकंड सीरीज़, जिसमें हम कार्ड्स को रैंडमली सेलेक्ट करके किसी एक कार्ड को निकालने की probability निकालेंगे। देखिए, सबसे पहले हम कार्ड्स के बारे में जान लेते हैं। देखिए, इस टाइप का सिंबल जिसमें बना रहता है वो होता है डायमंड्स के कार्ड, ठीक है, और ये हार्ट का सिंबल है, ये क्लब का सिंबल है और ये स्पेड का सिंबल है। तो एक चीज़ आप ध्यान में रखिए कि हर किसी के थर्टीन कार्ड्स होते हैं। हर किसी के थर्टीन कार्ड्स होने का मतलब, चलिए मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि थर्टीन कार्ड्स कैसे होते हैं। देखिए, पहले इसका एस होगा, ठीक है, जिसे इक्का भी बोलते हैं, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सिक्स होगा, सेवन होगा, एट होगा, नाइन होगा, टेन होगा, किंग होगी, क्वीन होगा और जैक होगा। ठीक हो गया। वैसे ही आप सेकंड के देख लीजिए हार्ट के, तो ये हो गया एस हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, five, six, seven, eight, nine, ten, king, queen, jack. ठीक है, ये तो बात आई रेड की। अब ऐसी नेक्स्ट वाले का देख लेते हैं। नेक्स्ट वाले में भी देखते हैं आपके पास क्या कंडीशन है। इसका भी एस होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सिक्स होगा, सेवन होगा, एट होगा, नाइन होगा, टेन होगा, किंग होगा, क्वीन होगा और जैक होगा। ठीक है, नेक्स्ट का भी देख लेते हैं। ये भी एस होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सिक्स होगा, सेवन होगा, एट होगा, नाइन होगा, टेन होगा, किंग होगा, क्वीन होगी और जैक होगा। ठीक है, समझ में आई बात। तो एक चीज़ याद रखिए, ये आपके पास टोटल हर किसी के कितने कार्ड हैं, थर्टीन कार्ड हैं। देखिए हर किसी के कितने कार्ड हैं, आप काउंट कर लीजिए, टेन तो ये हो गए, प्लस थ्री ये हो गए, थर्टीन, तो हर किसी के थर्टीन कार्ड्स हो गए। थर्टीन इंटू फोर आप अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल हमारे पास सैम्पल स्पेस कितने हो गए, फिफ्टी टू हो गए। अगर मैं टोटल कार्ड्स की बात करूं, टोटल कार्ड्स की बात करूं तो ये फिफ्टी टू हैं। देखिए अब ये फेस कार्ड क्या होते हैं, यहाँ से देखिए, जिसमें चेहरे बने रहते हैं, किंग, क्वीन और जैक, सिर्फ ये ही चेहरे वाले कार्ड हैं। फेस कार्ड कितने हैं, थ्री हैं। हर किसी के कितने कार्ड हैं, थ्री हैं। ये भी कितने कार्ड हैं, थ्री हैं। तो ऐसी काउंट करिए कितना हो गया, थ्री, और हमारे पास चार कॉलम है, थ्री वन ज़ा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। ठीक हो गया, फेस कार्ड कितने हो गए, ट्वेल्व। एस कितने हो गए, एस का मतलब इक्के जिसे भी बोलते हैं हम, एस हमारे पास कितने हो गए, फोर हो गए। ठीक है, अगर मैं रेड एस बोलूंगा, रेड रेड कलर के एस बोलूंगा, देखिए अगर रेड कलर के डायमंड कार्ड कहूंगा तो वो थर्टीन हो गए, रेड कलर के हार्ट कहूंगा तो वो भी थर्टीन हो गए, क्लब कहूंगा तो वो ब्लैक कलर में होते हैं, याद रखिएगा, इसीलिए मैंने कलर बना रखा है। अगर मैं क्लब के कहूँ तो वो सिर्फ थर्टीन होंगे, और इसके भी क्या होंगे, अगर मैं स्पेड के कहूँगा तो इसके भी थर्टीन कहूँगा होंगे। ठीक हो गया। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा फिर। अब मेरे पास टोटल आउटकम्स कितने हैं, टोटल आउटकम्स कितने हैं, टोटल स्पेसेस कितने हैं, फिफ्टी टू हैं। अगर मैं टोटल में से पूछ रहा हूँ, अब मेरी बात ध्यान सुनिएगा, मैं क्या बोल रहा हूँ, एस के आने की probability कितनी होगी, अगर मैं टोटल में से पूछूं, बताइए एस के आने की probability कितनी होगी। एस कितने हैं मेरे पास, फोर, और टोटल कितनी है टोटल कितने हैं? फिफ्टी टू हो गए, ठीक है। ऐसे ही टू की पूछूँगा तो कितनी हो जाएगी? फोर अपॉन फिफ्टी टू, ठीक हो गया। थ्री की पूछूँगा तो कितनी हो जाएगी? Four upon fifty two. Four की पूछूँगा फिफ्टी वही फोर अपॉन फिफ्टी टू। ऐसे ही सो ऑन करते हुए अगर आप किंग की पूछिए तो वो भी कित, कितनी हो जाएगी? Four upon fifty fifty two. Queen की पूछूँगा तो वो भी कितनी हो जाएगी? Four upon fifty two. Jack की पूछूँगा तो वो भी कितनी हो जाएगी? फोर अपॉन फिफ्टी टू। ठीक हो गया, ये तो टोटल की पूछ रहा हूँ। अब आप आप मेरी बात ध्यान सुनेगा। अब मैं कह रहा हूँ रेड कार्ड में से, सिर्फ रेड कार्ड में से एस आने की probability, तो रेड कार्ड में एस कितने हैं? दो हैं। देखिए रेड कार्ड में एस कितने हैं? दो हैं, तो ये कितनी हो गई? Two upon total fifty two में से ही काउंट कर रहे हैं अभी हम, खाली रेड में से नहीं पूछा है, टोटल में से अगर पूछ रहा है, टोटल में से पूछ रहा है, टोटल में से रेड पूछ रहा है। अगर खाली रेड कार्ड में से पूछ रहा होता तो यहाँ कितना आ जाता, कितना आ जाता? ट्वेंटी फोर आ जाता। समझ में आई बात? अगर खाली रेड में से पूछ रहा होता तो टू अपॉन ट्वेंटी फोर होता, ठीक है। लेकिन अभी मेरे से किसमें पूछा है? होल में पूछा है। दोनों में डिफरेंस समझ लीजिए। अगर खाली रेड कार्ड में से, रेड में से पूछा है, रेड ही का ग्रुप है, ब्लैक का ग्रुप नहीं है, टोटल कार्ड्स नहीं है, तो ये कितना हो जाएगा? टू अपॉन फिफ्टी टू। अगर खाली इसी में से पूछा है तो ये हो जाएगा। थ्री का पूछूँगा तो थ्री अपॉन फिफ्टी टू, और अगर टू का पूछ, खाली रेड में से पूछूँगा तो कितना हो जाएगा? वही टू अपॉन ट्वेंटी फोर। तो सबकी ऐसी ही आएगी। किंग की भी कितनी आ जाएगी? अगर टोटल में से रेड कार्ड पूछूँ तो कितना हो जाएगा? Two upon fifty two. Queen की पूछूँगा तो कितना आ जाएगा? टू अपॉन फिफ्टी टू, ठीक हो गया। जैक का पूछूँगा तो कितना आ जाएगा? टू अपॉन फिफ्टी टू। पूरे में से पूछूँगा, खाली रेड में से पूछूँगा तो टू अपॉन ट्वेंटी फोर। समझ में आई बात या नहीं आई? ठीक हो गया। अब मैं पूछ रहा हूँ फेस कार्ड की, जो बहुत बार पूछी जाती है, फेस कार्ड। फेस कार्ड कितने हैं? फेस कार्ड है आपके यहाँ ट्वेल्व, ट्वेल्व अपॉन कितना हो जाएगा? फिफ्टी टू। टोटल स्पेस कितने हो गए? फिफ्टी टू हो गए, ठीक है। अगर इन केस कभी कभी ऐसे पूछ लेता है, जैसे रेड कार्ड हमारे खो गए, एक मिनट के लिए मान लीजिए रेड कार्ड खो गए, खाली ब्लैक कार्ड्स की पूछ रखी है, तो ब्लैक कार्ड्स के लिए भी वही हो जाएगी, कितना हो जाएगा? Two upon two upon fifty two, इसका भी टू अपॉन फिफ्टी टू, इसके लिए भी टू अपॉन फिफ्टी टू, ठीक है। इसको, इसको भी, इसके लिए भी कितना हो जाएगा? फोर अपॉन, ये फोर का है तो ये कितना हो जाएगा? फोर के लिए भी कितना हो जाएगा? टू अपॉन फिफ्टी टू, ठीक हो गया। समझ में आई बात? तो पूरी कंडीशन के लिए क्या हो जाएगा? अगर पूरे होल में से पूछ रखा तो two upon fifty two, particular black में से या रेड में से पूछा है तो कितना हो जाएगा? तो कितना हो जाएगा आ, आपके पास फोर, सॉरी, जैसे अगर आप आपका खाली ब्लैक में से पूछ रखा है तो two upon fifty, two upon twenty four, और पूरे में से पूछ रखा है तो आ, जितना उसका कंडीशन है उतना अपॉन फिफ्टी टू, ठीक है। ये कार्ड्स की कंडीशन है। चलिए एक और देख लेते हैं फिर इसके बाद कंडीशन। अगर दो डाइस एक साथ फेंके गए हैं, जैसे मान लीजिए ये दो डाइस हैं, इनको एक साथ फेंके, आपने थ्रो कर रखा है, समझ में आ गई बात, समझ में आई बात। तो हम क्या करेंगे देखते हैं पहली बात तो अगर मान लीजिए दो डाइस आपने एक साथ फेंक रखे हैं, मैंने दोनों को अलग अलग दिखा रखा है, रेड वाले को ऐसे दिखा रखा है और ग्रीन वाले को ऐसे दिखा रखा है। तो देखिए one two three four five six, one two three four five six. अगर दोनों में, दोनों की पहले कंडीशन बनाता हूँ कि दो डाइस एक साथ फेंक जा रहे हैं तो टोटल आउटकम्स कितने बनेंगे। पहले वन का सबके साथ करिए, देखिए वन वन, ये कितना हो गया वन टू, ये कितना हो गया वन थ्री, ये कितना हो गया वन फोर, ये कितना हो गया वन फाइव और ये कितना हो गया वन का सिक्स के साथ। ठीक हो गया। अब टू के साथ बनाइए, कितना हो जाएगा टू वन, ठीक है टू टू, फिर कितना हो जाएगा टू थ्री, फिर कितना हो जाएगा टू फोर, फिर कितना हो जाएगा टू फाइव, फिर कितना हो जाएगा टू सिक्स। अब थ्री के साथ बनाइए ऐसी, कितना हो जाएगा three one, three two, three three, three four, three five, सबका सबके साथ कर रहा हूँ थ्री सिक्स। ठीक है, अब फोर के साथ बनाइए four one, four two, four three, four four, four five, four six. फिर कितना हो गया five one, five two, five three, five four, five five, then five six. अब सिक्स के साथ बनाते हैं, कितना हो जाएगा six one, six two, six three, six four, six five, six six. ठीक है, अब टोटल कंडीशन कितनी हो गई है आपके पास, थर्टी सिक्स कंडीशन हो गई। ठीक है, अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम चलेंगे कि कैसे हमसे पूछा गया है, तो इसके बाद वाली वीडियो में मैं उसके बारे में डिस्कस करूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।